एक किताब मुझे अर्विंद केजिरिवाल ने भेट की थी, पोटेस्ट के तोर पर अगनी के हवाले कर रहा हूँ हजारों वॉलंटियर्ज ने इसके लिए रात दिन मेहनत की, सब लोगों का सपना था, सब लोगों का मैं बधाई देना चाहता हूँ अब मुझे पूरी उमीद है कि सेंटर भी एक पॉजिटिव एटिट्यूड लेके और इस बिल को जल्दी से जल्दी पास करेगा मैं नहीं सोचा था कि ऐसा दिन देखना पड़ेगा, कि जन लोगपाल नामक कानून पास होगा और उस दिन प्रशान्त भूशन अन्ना हजारे जस्टिस हेग्डे जैसे लोगों को उसका विरोत करना पड़ेगा देर आये दोरुस्ता है, लेकिन वो बहुत तूटावा सा है, बहुत अजीब सा बिल है, जिसमें उन्होंने बहुत सारे ऐसी धराय रखी हैं, जो अगर कोई कोर्ट में चला गया तो कोर्ट ही उससे हटा देगी उसमें से, और जवाब तलब करेगी दिल्ली सरकार से एसा एक नीच पहली बार देखा है, अरविंधिकेजुरिवाल के रूप में, जो इमानदारी और सभिधान की बात करने वाला एक ती तो केवल और केवल मनमानी करने में लगे वे हैं, जो तरीका अपनाया है उससे स्रमनाग तरीका होने सकता, केवल सत्ता के नसे में चूर अर्विंद केजरिवाल अपनी मनमानी कर रहा है, एक किताब मुझे अर्विंद केजरिवाल ने भेट की थी, जो मुझे मिलने आये थे पहली बार रोनी के अंदर, कहूंगा, मुझे भी चीप यह, बाकी लोगों को भी जी दी, क्योंकि सवराज नहीं हैं, सवराज नाम की चीजे भूल चुके हैं, सवराज के नाम पर बोट लिया, सवराज के नाम पर लोगों को भरमित किया, मन दुखी हो रहा है, लेकिन मैं इस किताब के अंदर, को टेस्ट के तोर पर, इसमें मैं इसको अगनी के हवाले कर रहा हूं, क्योंकि इस्किरावा मेरे पास कोई राफ़ता नहीं है